मध्य प्रदेश के इंदोर जिले के देपाल पूर में अखिल भारतिय मंगला मुखी किनर समास द्वारा धार्मिख फिल्मी और देशभक्ती से ओध पुरोत गानों पर नत्य कारिक्रम का आईज़न किया गया कारेकरम देखने वर लोगों में कारेकरम के परती अति उस्साह और सहयोगात्मा करूख अपनाते हुए लोगों द्वारा अपनी ओर से सहयोग दिया जा रहा है वहीं अपने बच्चों को आसिरुवत दिलवाय जा रहा है। कारेक्रम में महिलाओकी संक्या बहुत आयात में हो कर बहुती रूची से कारेक्रम को देखा जा रहा है। जिसकी सराहना आम जनता में की जा रही है। अखिल भारती मंगला मुखी किंडर समाज का भवे महा सम्मेलन देपालपुर में विशाल रूप में पहली बार होगा सम्मेलन रहीवार 15 दिसंबर सुरू हो गया है 28 दिसंबर तक चलेगा परती दिन परतक परतक आयोजन होंगे कारेकरम आयोजन देपालपुर की राणी बड़े गुरू की याद जो कारेकरम होंगे इसमें शेहर के सुक सम्म्रद्दी जैजमानों के मंगल कारियों के लिए दुआ आशिस संस्क्रती कारेकरम और चाक पुजा होगी बुद्वार के बाद परती दिन आम जन के लिए यह कारेकरम रात्री 8 बजे से 11 वे तक के लि पर दोजा और भगवान शरी राम को वास्तर चड़ा गए आज का प्रोग्राम नहीं तर कल का प्रोग्राम होनों आगे और बताते रहेंगा आपको जैभारत रानी बुआ जी ने है ना समेलन रखा है भारतिये समेला ने किनर समाज का हमारा जो यह किनर समेला ने यह दरसा के सुरक्षा करते हैं हम उनके लिए सबसे पहले तो दुआई मांगते हैं कि वो स्वस्त रहें और जैसे वो जाते हैं घर से वैसे वापस घर्थ पे लोट के आए दूसरी बात रानी बुआ जी ने है समेलन यहां के जनता के लिए किया है यहां के लोगों के लिए किया है इस डेपालपूर का उधार हो यहां के जनता खुश रहे उनके घर में सुक्ष सम्रदी एस बैभववाई और जितने भी किनर है सब रानी बुआ जी को सहयोग दे रहे हैं और रानी बुआ जी हमारे किनर समाज को सहयोग दे रहे हैं पुरा निमंत्र देके बुलाया है बह सुमन बुआ जी है मेरे गुरु का नाम किरन बुआ जी है जसु बुआ जी है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें